ओम शांति। 11 मई 2024 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम स्वमान लेंगे, मैं अधिकारी आत्मा हूँ। मैं अधिकारी आत्मा लौकिक माँ पारलौकिक बाप की वरदानों से, दृष्टि से, बोल से स्वयं को सर्व प्राप्तियों से संपन्न कर सर्व अधिकारी बनती जा रही हूँ। हर प्रकार की मेहनत से मुक्त होती जा रही हूँ। वरदानों से पलने वाली आत्मा सदा ही मेहनत मुक्त रहती है। Aaj ki Murli se हम चिंतन करेंगे, ऐसे कौन से श्रेष्ठ कर्म और श्रेष्ठ संस्कार हैं जिनको जीवन में धारण करने से कभी भी कर्म कूटने नहीं पड़ते, अर्थात हमें सजाएं नहीं खानी पड़ती। इसका चिंतन करेंगे। लक्ष्य लेंगे Aaj ki Murli se संपूर्ण पवित्र बन बेहद के बाप से बेहद सुख का वर्षा लेना है। इसके लिए जो हम स्मृति रखेंगे, बेहद की वैराग्य वृत्ति याद श्रीमत। बेहद की वैराग्य वृत्ति के लिए Aaj ki Murli में बाबा ने कहा, ये पुरानी दुनिया है, ये कब्रिस्तान है, ये झूठ खंड है, ये सब खत्म होने वाली है। इस रुद्र ज्ञान यज्ञ में सारी दुनिया स्वाहा होने वाली है। इस दुनिया से दिल नहीं लगानी है। तुम्हें नई दुनिया को याद करना है और संग तोड़ एक बाप के साथ सर्व संबंध रखने हैं। इसे कहेंगे बेहद का वैराग्य। याद के लिए बाबा ने कहा, बाप और वर्षे को याद करो। बाप को याद करने के लिए पहचान चाहिए, उसके साथ साथ बाप के साथ संबंध चाहिए। जब पहचान होगी, संबंध होगी, प्राप्तियां स्मृति में होंगी, तो याद करना सहज हो जाता है। तो पहले बाब-, बाबा ने हमें हमारी पहचान दी, हम आत्माएं निराकार हैं, आत्मा अविनाशी है, शरीर विनाशी है, आत्मा का स्वधर्म शांति है, आत्मा शांति धाम में रहने वाली है। ये सारा दिन स्मृति में रखना है। बाप भी निराकार है, एवर पावन है, बाबा रचता और रचना का ज्ञान देने वाला है।
शांति धाम का रहने वाला है। हम बच्चों को पावन बनाकर शांति धाम, सुख धाम का निवासी बनाते हैं। तो ऐसे बाप के साथ संबंधों को आज अनुभव करना है। पिता के संबंध से बाबा हमें 21 जन्मों का बेहद का वर्षा देते हैं। बाप के वर्षे के ऊपर सभी बच्चों का हक है। तो इसी तरह आज बेहद के वर्षे को स्मृति में रखना है। टीचर बन करके हमें राजयोग सिखाकर राजाओं का राजा बनाते हैं और बाबा इस समय हमें दे, दैवी गुण वाला देवता बनाकर भविष्य में ऊंच पद प्राप्त करने की पढ़ाई पढ़ाते हैं। इस सृष्टि के रचना और रचता का ज्ञान देते हैं और सतगुरु बनकर सरब की सदगति करते हैं, पतित से पावन बनाते हैं। श्रीमत देते हैं कि विष को छोड़कर अमृत पीकर पावन बनने का पुरुषार्थ करो। Aaj ki Murli में बाबा ने याद के लिए बोला कि जितना चक्र याद रहेगा आत्मा को बाप भी याद आएगा, क्योंकि चक्र में हम अपने ऊंच पद को याद करेंगे। कल्प कल्प बाबा आकर के इस चक्र की नॉलेज हम बच्चों को देते हैं, कैसे हम 84 जन्मों का चक्र लगाते हैं। आदि में शिवालय था, श्रेष्ठाचारी थे, निर्विकारी थे, किसी भी प्रकार का दुख नहीं था। शेर और बकरी एक ही घाट पर पानी पीते थे, गोल्डन एजिड थे और इस समय सुख ही सुख था, पवित्रता सुख शांति थी। जैसे ही मध्य में आते हैं विकारी बनते हैं, पुजारी बन जाते हैं, काम चिता पर बैठकर काले हो जाते हैं। तो बाबा इस अंत में जब हम दुखी हो जाते हैं, अंत में आकर स्मृति दिलाते हैं कि बच्चे ये ड्रामा जिसमें आधा कल्प हम सुख भोगते हैं, आधा कल्प दुख भोगते हैं, इस समय हमने 84 का चक्र पूरा किया, सीढ़ी नीचे उतरे हैं। अब बाप आकर के सीढ़ी चढ़ाते हैं, हमें आकर के उल्टे से सुल्टा बना देते हैं। तो ऐसे बाप की याद से ऊंच पद प्राप्त करना है। श्रीमत इस समय ये देते हैं, अपने को आत्मा समझो, आत्मा अविनाशी है, आत्मा के अंदर ही अच्छे बुरे संस्कार होते हैं। जब देह अभिमान छोड़ना हो है तो जरूर अपने को आत्मा समझने का अभ्यास करना है। दूसरा बोला बाबा ने, काम चिता से तुम काले हो गए हैं, इसलिए काम महाशत्रु को जीतो। इसके लिए जो बाबा ने बार-बार अभ्यास कराया कि आत्मा की स्मृति रहे और निश्चय बुद्धि होकर के अपने भविष्य राज्य को स्मृति में रखना है।
डबल अहिंसक बनने का लक्ष्य रखना है। तो आत्माभिमानी बनना है, डबल अहिंसक बनना है, निश्चय बुद्धि बनना है। इस बाप की डायरेक्शन को जब फॉलो करेंगे तो भविष्य में ऊंच पद प्राप्त कर सकेंगे और सेवा भी कर सकेंगे कि परमात्मा सर्वव्यापी नहीं है, चौरासी जन्म हम कैसे लेते हैं और शिवरात्रि क्यों मनाई जाती है। अमर कथा का अर्थ है बेहद की बात है जो बाबा हमें इस सभी आत्माओं को ज्ञान सुना रहे हैं। ओम शांति।